एक कुमार बनाता है मट्टी का पात्र और एक बन्सकार बनाता है बन्स वास का समगरी ये दोनों बन्स को बढ़ाने का काम करते हैं पहले सुहागन जो इस्तरी सोभाग्वती जो नारी कोई भी उध्यापन करती थी ना तो आप पोथी पढ़ेंगे तो उसमें पोथी में अपनी कान ना तो उसमें लिखा रहता है कि सुहाग पिटारी बोलो स्पये की जालते उसमें लिखा है सुहाग पिटारी सुहाग पिटारी देने का मतलब क्या होता है कि बास की कोई डलिया हो बास की कोई पिटारी हो बास की कोई तोकनी हो बास की कोई समगरी हो उसमें सुहाग की बस्तू रखकर जदी जाती है तो नारी कभी बिद्वा होकर नहीं जाती पती के अखंड सोबहाग ये को बंस बास बढ़ाता है इसलिए लड़का और लड़की की साधी मंड़प में होती है और वो मंड़प के अंदर बास लखना भले तैसे वो लोहे के डब्डे में तुम बास थाओगे पर बांस लगाना पड़ेगा, बांबू लगाना पड़ेगा, वो बांबू जो लगाया जाता है, जो बांस लगाया जाता है, यही हमारे बांस को और यही हमारे सुगागे को अमर करता है, इसलिए उसका बांस का होना विभा में भी जरूरी है, बांस का दान, बांस का दान, अर्थात जैसे हम दलिया के अंदर बसको सामगरी रखरदान देते हैं उसका फल अधिक गुना होता है